नमस्कार, प्रतिज्ञा परिवार में स्वागत है। जितने भी विद्यार्थी हमसे जुड़ रहे हैं आप सबको मेरी तरफ से नमस्कार, पूरे प्रतिज्ञा परिवार की तरफ से नमस्कार। आप सबसे इल्तिजा है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर करें। जिन विद्यार्थियों का आगे सपना ग्रेड थर्ड जो पीटीआई बनना है तो उनके लिए dped भी अच्छा ऑप्शन है, जहां पर आपके पास जो गवर्नमेंट कॉलेजेज है वो dped कराती है। इसमें अच्छी बात यह है कि एंट्रेंस एग्जाम का कोई भी व्यवधान इसके अंदर नहीं रहता है, केवल फिजिकल होता है और ट्वेल्थ के परसेंटेज और फिजिकल के बाद इसकी अल्टीमेट मेरिट बनती है। और यहाँ पर मैं पूरी जानकारी आपके साथ साझा करूंगा। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं एक बार सभी शेयर कर दीजिएगा। बीपीएड के संदर्भ में मैं अलग वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा। बीपीएड अलग है, डिप्लोमा इन फिजिकल एजुकेशन जो है ये अलग मामला है, तो अपन इसके बारे में बातचीत करेंगे। और सब बच्चों तक ये वीडियो भेज दीजिएगा दोस्तों, ये आपके ऊपर जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने दोस्तों को इसके बारे में ज़रूर बताएं। और मैं आप सबको यही कहूँगा कि ट्वेल्थ पास अभ्यर्थी जिसके फिजिकल के अंदर अच्छा स्कोप रहा है पहले भी, वो इसके लिए कर सकता है, अच्छा माहौल हो सकता है इसके लिए। सबसे पहले मैं इसका शेड्यूल बता देता हूँ, थोड़ा सा है ना, शेड्यूल बताता हूँ, उसके बाद इसके ऊपर बाकी बात करता हूँ। जितने भी लोग लाइव जुड़ रहे हैं सभी का स्वागत है भाई, बिल्कुल आप सब लोगों का स्वागत है प्रतिज्ञा परिवार में। और ज़्यादा से ज़्यादा सब बच्चे अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताएं। मैं यहाँ पर आपको पूरा का पूरा जो है प्रेस विज्ञप्ति बता देता हूँ, इसकी वेबसाइट में बताऊँगा अभी। G P E C Jodhpur dot com इसकी वेबसाइट है। कार्यालय प्राचार्य शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय राजस्थान जोधपुर के अंदर डीपीएस प्रवेश विज्ञप्ति आ चुकी है, 28 तारीख को आई है, यानी आज 29 तारीख है, कल आ चुकी है। और यहाँ पर एनसीईटी और राज्य सरकार के अनुमोदन के आधार पर सत्र 2024-25 के लिए dped 2 वर्ष का डिप्लोमा होता है, ध्यान रख लेना। और यहाँ पर ये जो है राजकीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय जोधपुर में 50 सीटें हैं। इसके अलावा रीजनल टीचर्स कॉलेज प्रतापगढ़ के अंदर भी कितनी सीटें हैं, 50 है। यहाँ पर आप लोगों को ये ध्यान रखना है, सभी के लिए प्रार्थना पत्र खोले गए हैं, ऑनलाइन फॉर्म भरना है परंतु ऑफलाइन जाके जमा भी कराना है। मैं सब बातें बताऊंगा, अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। इस पाठ्यक्रम हेतु आवेदनकर्ता की शैक्षणिक योग्यता राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में ट्वेल्थ पास होना चाहिए और साथ ही साथ में आपके पास या तो जिला स्तर पर, राज्य स्तर पर राष्ट्रीय विश्वविद्यालय राष्ट्रीय विद्यालय खेलकूद प्रतियोगिता एसजीएफआई द्वारा आयोजित आयोजित में भाग लिए होना अनिवार्य होता है। और इसके लिए न्यूनतम आयु जो है वो आपके पास एक सात दो हज़ार चौबीस को कितनी वर्ष होनी चाहिए, अट्ठारह वर्ष होनी चाहिए। और अधिकतम आयु पुरुष के लिए तेईस वर्ष है। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, विशेष पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से पिछड़े सवर्ण महिला साथियों के लिए अधिकतम 28 साल की उम्र दी गई है। S C, S T, O B C इन सभी के लिए, फीमेल्स के लिए आपके पास जो है ई डब्ल्यू एस के लिए, एस बी सी के लिए 28 साल अधिकतम आयु है। इसकी फॉर्म की जो भरने का वेबसाइट है ये G P E C Jodhpur dot com है और इसका फॉर्म 1 दिसंबर से लगाकर 10 दिसंबर के अंदर भरना है और 10 दिसंबर को रात को 12 बजे तक भर पाएंगे। और ऑनलाइन भरे हुए आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी जिसमें शुल्क रुपये ढाई सौ के भुगतान का विवरण होता है, वो उसके साथ में शैक्षणिक जाति प्रमाण पत्र, एनसीसी प्रमाण पत्र, खेल प्रमाण पत्र और आपके हाथों से जो उनकी फोटोकॉपियाँ जो है अटेस्टेड होने के बाद 18/12 तक आपको 5 बजे तक खुद को आकर या डाक द्वारा स्थानीय महाविद्यालय में भेजना है। आप चाहें तो डाक के माध्यम से भी भेज सकते हैं और आप चाहें तो ऑफिशियल आप लोग जोधपुर पधार कर भी भेज सकते हैं। पर आपको अपने सभी डॉक्यूमेंटेशन जिसके अंदर फॉर्म भरने के बाद आपके पास जो है आपका ओबीसी का सर्टिफिकेट या एससी एसटी जिसमें भी आप हैं उन सब का सर्टिफिकेट, मूल निवास प्रमाण पत्र, इसेंशियल क्वालिफिकेशन डिटेल, ये सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड करके भेजनी है, है ना। प्रवेश संबंधी विस्तृत जानकारी के लिए वेबसाइट जो है G P E C Jodhpur dot com है, ये ध्यान रख लेना। और यहाँ पर जो पूरा का पूरा DPED है, डिप्लोमा होता है, इसीलिए पंजीयक बोर्ड जो है आपका बीकानेर से एफिलिएटेड भी है, कोई दिक्कत इसमें रहती नहीं है। पीटीआई के लिए ये बिल्कुल वैलिड है, कोई दिक्कत इसमें रहता नहीं है। फीस भी कम लगती है, गवर्नमेंट कॉलेज है, जिनके भी स्टेट या नेशनल है उनके लिए अच्छा मौका है, क्योंकि नेशनल वालों को तो केवल फिजिकल देना और नेशनल के नंबर यहाँ पर जुड़ जाते हैं भाई साहब, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको ये बहुत सजेस्ट करूंगा कि साथियों आप सब लोग इसके बारे में ज़रूर अपने दोस्तों को बताएं भाई। एक्चुअली क्या होता है, कई बार ये जानकारी नहीं होती इसीलिए पता नहीं चलता। अब इसका थोड़ा शेड्यूल मैं आपको बता देता हूँ कि भाई आखिर इसके शेड्यूल के बारे में क्या जानकारियाँ हैं। तो देखिएगा इसका जो DPED के बारे में ध्यान रख लीजिएगा। जो आपकी विज्ञप्ति है वो तो आपके उनतीस ग्यारह से शुरू हो चुकी है। ऑनलाइन फॉर्म भरना है एक दिसंबर से दस दिसंबर के मध्य और हार्ड कॉपी जमा कराने की तारीख है अठारह दिसंबर। और उसके बाद प्रवेश फॉर्म की जो जांच होगी वो उन्नीस से लगाकर इकतीस दिसंबर के मध्य हो जाएगी। और जनवरी के अंदर पाँचवीं तारीख यानी पाँच जनवरी को आपका अस्थायी रूप से खेल कौशल प्रशिक्षण के लिए आपकी शारीरिक दक्षता के लिए वहां पर सूची आ जाएगी। और उसके बाद शारीरिक दक्षता व खेल कौशल परीक्षण, साक्षात्कार व मूल प्रमाण पत्रों की जांचों पर महाविद्यालय आवंटन की तिथि है दस से लगाकर चौदह तारीख, यानी आपकी सूची आ जाएगी पाँच तारीख को। उसके बाद जो आपके पास क्या होगा, शारीरिक दक्षता और खेल कौशल परीक्षण परीक्षण हो जाएगा। उसके बाद आपका इंटरव्यू हो जाएगा और ओरिजिनल कॉपी वगैरह चेक हो जाएगी, वो दस से लगाकर चौदह जनवरी के मध्य हो जाएगा। उसके बाद जो आपका प्रवेश शुल्क है वो आपको जमा कराना है बीस जनवरी को, और सत्र की शुरुआत होगी जो आपके पास बीस जनवरी से शुरुआत हो जाएगी, यानी फीस जमा कराती हो जाएगी। बारहवीं पास जिनके पास खेल सर्टिफिकेट है, आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है मेरे दोस्त कि आपको जीवन के अंदर बहुत अच्छा स्कोप मिलने वाला है और गवर्नमेंट कॉलेज में आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। फीस बिल्कुल कम है, मैं उन सब के ऊपर भी आऊंगा, अभी एक बार देखिएगा। अब इसकी गाइडलाइन देख लेते हैं कि आखिर इसके अंदर क्या है। गवर्नमेंट जो आपकी कॉलेज है फिजिकल एजुकेशन की जोधपुर, ये इसकी ऑटोनोमस बॉडी है जो एग्जाम करा रही है पूरा का पूरा। ये आपके पास देखिएगा राजस्थान का जोधपुर के अंदर जो आपका आपका महाविद्यालय है, कॉलेज है, उसकी फोटो है। उसके बाद इसकी वेबसाइट भी मैंने आपको बता दी है। और कोई भी दिक्कत हो G P E C D P G P E C D P Ed at the rate Gmail dot com इसके नंबर है, ये फ़ोन नंबर भी आपको पता रखना है। अब यहाँ पर देखिएगा क्या हो रहा है कि आपके पास स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य क्या है प्रवेश 2024 के लिए, ये आपके सभी उद्देश्य होने चाहिए। और साथ ही साथ में आपको ध्यान रख लेना, प्रशिक्षण पाठ्यक्रम का नाम diploma in physical education DPEd की अवधि न्यूनतम उपस्थिति 220 दिन कार्य दिवस है, एक शिक्षा सत्र में 200 कार्य दिवस से अधिक होना चाहिए। पाठ्यक्रम कितने साल का है, 2 साल का। उद्देश्य क्या है, इस प्रशिक्षण का उद्देश्य विद्यालयों के लिए प्रतिवर्ष शारीरिक शिक्षा के अध्यापक, निरीक्षक, निदेशक तैयार करना है, ताकि शिक्षण संस्थाओं के आधुनिक एवं वैज्ञानिक आधार पर दी जाने वाली शारीरिक शिक्षा की आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके, जिससे विशेषतः विद्यार्थियों का स्वास्थ्य का व्यक्तित्व के संतुलित विकास में शारीरिक शिक्षा अपना पूर्ण योगदान कर सके। यहाँ पर आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, सीधी सीधी बात है, आपको गवर्नमेंट नौकरी चाहिए तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। मान्यता जो आपके पास रहती है वो शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय राजस्थान जोधपुर, अन्य संबंध निजी विद्यालयों महाविद्यालयों के प्रशिक्षण को राजस्थान सरकार द्वारा स्वीकृति प्राप्त है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई के द्वारा भी मान्यता प्राप्त है, कोई दिक्कत आपके पास रहेगी नहीं। टोटल इसके अंदर 100 सीटें हैं। इसके अंदर एक तो आपके पास गवर्नमेंट कॉलेज जो जोधपुर वाली है उसके अंदर आपके पास सीटें रहेगी, और दूसरी जो है <coughs> रीजनल टीटी कॉलेज है प्रतापगढ़ की, उसकी भी 50 सीटें, टोटल 100 सीटें हैं। और इन सभी को पंजीयक बोर्ड जो है बीकानेर के द्वारा एफिलिएशन भी प्राप्त है। ठीक है, यहाँ प्रायोग भी, प्रायोगिक यानी प्रैक्टिकल वगैरह भी रहेंगे, तो कोई दिक्कत इसमें है नहीं आप लोगों को। वो तो आगे की बात है भाई, परीक्षाएं वगैरह जो होगी वो आपके पास वार्षिक, प्रायोगिक, सैद्धांतिक सब परीक्षाएं वहाँ पर होगी। उपस्थिति आपके पास 220 दिन की होनी चाहिए, ये सभी चीजें हैं। यहाँ पर आपके पास क्या लिखा हुआ है देखिएगा, व्याख्यान व क्लिनिक ख्याति प्राप्त शिक्षाविद जो आते हैं वो व्यावसायिक उन्नयन हेतु समय समय पर सुविधा अनुसार व्याख्यान दिला दिलाए जाते हैं, ये भी ध्यान रख लेना। शुल्क छात्रवृत्ति की सहायता क्या है, राज्य सरकार के निर्देशानुसार DPED पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष में 16,350 और दूसरे साल में 16,150 निर्धारित किया गया है। आरक्षित श्रेणी के परीक्षार्थियों को राज्य सरकार के द्वारा इसके अंदर छूट दी होती है, यानी इतनी छूट आपको मिलने वाली है आरक्षण वाले सभी कैंडिडेट को, है ना। प्रवेश परीक्षा के अंदर मैंने आपको बता ही दिया है, ट्वेल्थ पास आपके पास होना चाहिए, सीबीएसई आरबीएसई कोई भी होगा चलेगा। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्त प्रतिशतों के अधिकतम 20 सेकेंडरी के और 20 सीनियर सेकेंडरी के अंक माने जाएंगे, यानी आपका 20% तो कहां से लिया जाएगा, टेंथ का, और ट्वेल्थ का कितना परसेंट लिया जाएगा, 20%। <coughs> वो आपके पास जो सप्लीमेंट्री से पास हुआ उनके भी नंबर आगे जुड़ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं उसमें, कोई दिक्कत नहीं। और उसके बाद आपके जो फिजिकल है उसके भी जुड़ेंगे। एनसीसी का के अंदर क्या है, एनसीसी व खेल के सर्टिफिकेट के अनुसार अंक दिए जाएंगे जो निम्नानुसार है। यदि आपके पास ए सर्टिफिकेट है एनसीसी का 4 नंबर, बी के 6 नंबर दिए जाएंगे। खेल अंक के लिए ध्यान रख लेना, जिला स्तर के अंदर आपको 1 अंक, तृतीय स्थान को दो अंक, द्वितीय को चार अंक, प्रथम को छह अंक दिए जाएंगे जिला स्तर पर। राज्य स्तर के अंदर आठ अंक तृतीय को, आठ अंक तो नॉर्मल को, इसके अलावा तृतीय को बारह अंक, द्वितीय को पंद्रह अंक, प्रथम स्थान वाले को अठारह अंक मिलेंगे। इसके अलावा राज्य राष्ट्रीय स्तरीय संभागी एस जी एफ आई को उन्नीस अंक, द्वितीय बार भाग लेने वाले को इक्कीस अंक, तृतीय बार भाग लेने वाले को चौबीस अंक, चतुर्थ बार भाग लेने वाले को सत्ताईस अंक और पंचम बार वालों को तीस अंक। तृतीय जो स्थान पर रह रहा है उसको पैंतीस अंक, द्वितीय वाले को बयालीस और प्रथम स्थान वालों को पचास अंक दिए जाएंगे। मामला मोटा मोटी तौर पर है कि आपके पास खेल सर्टिफिकेट बहुत अच्छा है तो आपको अंक बहुत ज़्यादा मिलेंगे, एनसीसी के भी नंबर मिलेंगे, एबीसी सर्टिफिकेट तीनों के, टेंथ के आपके ट्वेंटी परसेंट लिए जाएंगे और ट्वेल्थ के भी ट्वेंटी परसेंट लिए जाएंगे। मान लीजिए किसी के अस्सी परसेंट है तो सोलह अंक जुड़ जाएंगे बारहवीं के, यदि सत्तर नंबर है तो आपके सात दूनी चौदह, चौदह नंबर जुड़ जाएंगे, परसेंटेज का बीस परसेंट लिया जाएगा। उसके अलावा आपका मोटा मोटी तौर पर यदि एनसीसी की बात की जाए तो एनसीसी के भी नंबर है, इसके अलावा स्पोर्ट्स के भी बहुत ज़्यादा नंबर यहाँ पर रखे गए हैं। खेल क्रीड़ा कौशल के अंदर आपको ध्यान रख लेना है, जो आपके डॉक्यूमेंटेशन वगैरह सब जमा होंगे। इसके अलावा खेल कूद प्रतियोगिताएं प्रारंभिक शिक्षा विभाग, माध्यमिक शिक्षा विभाग, संस्कृत शिक्षा विभाग, नवोदय विद्यालय समिति, केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा जिला स्तर की विद्यालय खेलकूद प्रतियोगिता में भाग लेने वाले खिलाड़ियों को ये जो आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह है वो प्रॉपर होने चाहिए, ऐसे फर्जी वाले सर्टिफिकेट चलेंगे नहीं। शारीरिक योग्यता के बारे में मैंने बता ही दिया आप लोगों को, वरीयता निर्धारण के बारे में मैंने बता दिया, कोई दिक्कत है नहीं, है ना। शारीरिक क्षमता परीक्षण के अंदर ध्यान रख लेना, परीक्षार्थियों को प्रवेश हेतु अंतिम वरीयता बनाने से पूर्व राज्य सरकार द्वारा नियमानुसार वर्गवार आवंटित सीटों के चार गुना आशार्थियों की अस्थायी वरीयता सूची अनुसार शारीरिक क्षमता परीक्षण के लिए बुलाकर निर्देश में दी गई शारीरिक क्षमता परीक्षण सारणी की लिंग, आयु, वर्णानुसार वर्गानुसार उल्लेखित पांचों विधाओं के अंदर, मतलब मैं आपको बता रहा हूं कि आपके पास मान लो सौ सीटें हैं तो चार सौ लोगों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, इन्होंने पहले से ही लिख रखा है, ठीक है। और आधा रंग चालीस प्राप्त न करने पर संबंधित का नाम अस्थायी वरीयता सूची से विलोपित हो जाएगा, यह प्रवेश हेतु पात्र नहीं होगा, क्योंकि आपके पास देखिए टेंथ के, ट्वेल्थ के और उसके बाद स्पोर्ट्स के सबको मिला के चालीस परसेंट मिनिमम होना चाहिए। कट ऑफ अच्छी खासी रहेगी, कट ऑफ कम नहीं रहेगी क्योंकि सीटें बहुत कम है। परीक्षार्थी को प्रवेश पूर्व साक्षात्कार के समय द्वारा उच्चतम खेल प्रमाण पत्र से संबंधित खेल कौशल परीक्षण में दस अंकों में से न्यूनतम पांच अंक प्राप्त करने होंगे। यदि पांच अंक भी नहीं ले पाता है तो उसको पूरा का पूरा वहां पर फेल कर दिया जाएगा, क्योंकि सर्टिफिकेट कई लोग फर्जी लेके आते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा है कि उनको सर्टिफिकेट के बारे में भी सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। प्रमाण पत्र की जानकारियाँ पूरी अच्छे से चेक की जाएगी, बाकी मैंने बता ही दिया है, कोई दिक्कत है नहीं मेरे हिसाब से। ये आपके पास देखो शारीरिक क्षमता परीक्षण प्रणाली के अंदर पुरुष के अंदर क्या दिखा गया है, ये आपके पास सौ मीटर की दौड़ है, गोला फेंक है, लंबी कूद है, ऊंची कूद है, आठ सौ मीटर दौड़ है। ये सभी आपके पास अंकों के हिसाब से इनका वर्गवार इस तरह का जो पूरा का पूरा मामला दिया गया है।
शारीरिक क्षमता परीक्षण निम्न निम्नानुसार जो आपके पास सारणियों के अनुसार आयु वर्ग लिंग के आधार पर लिया जाएगा, ये ध्यान रख लेना पुरुष वर्ग के लिए, और यदि महिला की बात की जाए तो ये आपके पास रहने वाला है। <coughs> ये समय दिया जाएगा। पूर्व बनी अस्थायी वरीयता सूची में से ऐसे प्रवेशार्थियों का नाम हटा दिया जाएगा जो शारीरिक क्षमता और खेल कौशल परीक्षण में औसत आधार पर 40 एवं 5 अंक प्राप्त करने में असमर्थ रहते हैं। तो ये थोड़ा ध्यान रख लेना, ये आपके वहाँ पर फिजिकल के अंदर बाकी बाद में जब आपको कॉलेज वगैरह मिल जाती है ना उसके अंदर ये सब कुछ रहता है, ये आपको आगे बाकी बताना है। अभी इसको सभी को अभी शपथ पत्र वगैरह जो है अभी आपको लगाने की जरूरत नहीं है। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए सर्टिफिकेशन इन्होंने बता रखा है, पूरी की पूरी चीज़ अच्छे से इन्होंने क्लियर कर रखी है। मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत इसके अंदर होने वाली नहीं है। चलिए इसके अलावा मैं आपके पास एक और इनका नोटिस आ रखा है, वो भी बता देता हूँ फॉर्म किस तरह से फिलअप करना है, है ना। इस वीडियो को काफ़ी लंबा बनाया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि राजस्थान के अंदर बीपीएड, DPED, एमपीएड की बात करें तो एक ही नाम आपके दिमाग में आता है, प्रतिज्ञा परिवार। इसीलिए हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि आपको एक ही वीडियो के अंदर पूरी जानकारी उपलब्ध करवा दी जाए। DPED प्रवेश 2024 के ऑनलाइन आवेदन हेतु, हाँ बीपीएड वाले बच्चों आप लोग बार बार आप मुझे कमेंट नहीं करें, मैं प्लीज़ आप सबको अलग से एक वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। आपसे ज़्यादा चिंता मुझे है क्योंकि आप हमारे अपने हैं। देखिए साथियों, DPED के लिए आपके फॉर्म की डेट बताई दी है, उससे पहले पहले फॉर्म भर देना। और इसके लिए वेबसाइट gpecjodhpur.com है, इसके अंदर जाओगे तो एडमिशन या DPED 2024 अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर जाएगा और उसके बाद मेल आईडी मोबाइल नंबर डालकर आपको ढाई सौ रुपये का ऑनलाइन भुगतान करना है और उसके बाद आपको वापस आवेदन पत्र भरना है। आवेदन पत्र की प्रिंट के जो प्रिंट की जो प्रति है वो जमा कराने हेतु DPED 2024 के अंदर फॉर्म आपने जो भी भरा है उसकी जो हार्ड कॉपी है और अपने डॉक्यूमेंट है, ऑनलाइन भरे हुए आवेदन पत्र की दो हार्ड प्रतियां अभ्यर्थी अपने पास सुरक्षित रखें, जिसमें से एक ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी जिसमें भरे हुए आवेदन शुल्क का विवरण भी होता है, के साथ सभी शैक्षणिक, एक तो आपके शैक्षणिक टेंथ ट्वेल्थ वगैरह सब, खेल प्रमाण पत्रों की स्वयं प्रमाणित जो आपके पास प्रतिलिपियां हैं, फोटोकॉपियों को अपने सेल्फ अटेस्टेड करना है। या आपको ये एड्रेस दिया हुआ है, प्राचार्य राजकीय शिक्षा महाविद्यालय एयरफोर्स बस स्टैंड के पास जोधपुर, ये एड्रेस दिया गया है। इस एड्रेस पे आप लोग जो है पोस्ट के द्वारा भेज सकते हैं, स्पीड पोस्ट से। और आपको लगता है नहीं भाई कोई भरोसा नहीं स्पीड पोस्ट का, मैं तो जाके देख के आऊँगा, तो जाके दे सकते हैं, ठीक है। अठारह तारीख तक दे सकते हैं, उसके बाद आपकी कॉपी जमा नहीं होगी, ठीक है, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। हाथ से भरे गए आवेदन पत्र किसी भी रूप में विभाग द्वारा स्वीकार्य नहीं होंगे, इसलिए फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है, उसके साथ साथ ये डॉक्यूमेंटेशन देना है। शारीरिक दक्षता व खेल कौशल परीक्षण में उत्तीर्ण विद्यार्थी उत्तीर्ण करना ही होगा, यदि आपने वहां पर क्वालिफाई नहीं किया तो आप वहां पर फेल हो जाएंगे। सीनियर सेकेंडरी समकक्ष परीक्षा के अभ्यर्थी जिनका परीक्षा परिणाम आवेदन करने तक घोषित नहीं होता है आवेदन कर सकते हैं, परंतु वे आवेदन की हार्ड कॉपी परिणाम जारी होने के पश्चात आवेदन में अपने प्राप्त अंक डालने के पश्चात ही ले पाएंगे। भाई साहब सीधी बात है, जिनकी ट्वेल्थ हो रखी है वो फॉर्म भरना, बाकी वाले इसमें दिमाग मत लगाओ, सीधी बात है, ठीक है। इस बार ट्वेल्थ में पढ़ने वाले बच्चे इसमें फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ये मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा बाकी कोई आपके डाउट रहते हैं, अठारह तारीख से पहले फॉर्म भर देना, जमा करा देना है, जाके जमा कराना पड़ेगा। पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा, G P E C Jodhpur dot com के ऊपर जाना पड़ेगा। उनतीस तारीख आज है, एक तारीख से दस तारीख के मध्य फॉर्म भर पाओगे। टोटल सौ सीटें हैं, दस तारीख लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। फॉर्म भरने के बाद आपके टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, इसके अलावा स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, इन सभी की कॉपी जो है आपको जोधपुर कॉलेज के अंदर जमा करानी पड़ेगी, फिजिकल एजुकेशन कॉलेज के अंदर। उसके बाद ये फाइनल एक आपके पास क्या बनाएंगे, पूरी एक सूची बनाएंगे, उसके अंदर यदि आपका नाम होता है तो फिजिकल जो है आपका जो शारीरिक दक्षता है उसके लिए बुलाएंगे। उस दक्षता के अंदर जो पास होंगे उसके बाद एक फाइनल मेरिट बनेगी। उससे पहले आपका साक्षात्कार भी होगा, आपके डॉक्यूमेंट ओरिजिनल भी चेक किए जाएंगे, उसके अनुसार आपको नंबर भी दिए जाएंगे और उसके बाद मेरिट बनने के बाद इन टोटल सौ कॉलेज के ऊपर एडमिशन दिया जाएगा। इसके अलावा भी कोई आपके प्रश्न हो, आप लोगों के पास कोई प्रश्न हो, पीटीआई थर्ड ग्रेड के लिए काम आता है, राजस्थान के अंदर भी बाहर भी बहुत सारी जगह पीटीआई जहां पर भी होंगे उन सब के लिए आपके काम आता है। इसके अलावा भी कोई प्रश्न आपके पास रहता है तो आप जरूर पूछें, बारहवीं पास बच्चों के लिए अच्छा मौका है। धन्यवाद।